दोस्तों आज एक मिक्सर दिखाएंगे, छोटा मिक्सर है, मतलब बारह चैनल का। और ये मिक्सर जो है ना, मैं दिखा देता हूँ आपको। ये जो मिक्सर है ये behringer कंपनी का है। behringer बोल लीजिए, behringer बोल लीजिए, जो भी बोले। ये मिक्सर आज दिखाएंगे आप लोगों को और एक्सप्लेन करेंगे कि क्या क्या उसमें फीचर है। छोटा मिक्सर है, आप जितने भी साउंड चलाने वाले भाई लोग हैं सबको एक छोटा मिक्सर की ज़रूरत है। तो आज हम लोग इसको देखेंगे बारह चैनल आपको, लेकिन डायरेक्ट माइक इन छः ही मिलेगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज का वीडियो और देखते हैं xenyx का, xenyx सीरीज़ का Q X one triple two U S B Behringer company का मिक्सर। नमस्कार, मैं हूं prasenjit mitra और आप लोग देख रहे हैं S.K.Electronics का यूट्यूब चैनल और यह है हमारा गुवाहाटी का ब्रांच। तो आज जैसे मैंने इंट्रो में बताया, आज behringer कंपनी का या behringer कंपनी जो भी बोलिए आप, उसका एक छोटा सा मिक्सर दिखाएंगे और हम लोग एक्सप्लेन करेंगे कि उसमें क्या क्या फीचर है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज का वीडियो। तो दोस्तों हमने अभी इसको अनपैक कर लिया, क्योंकि अनपैक करने के लिए मतलब ऐसा कुछ था नहीं। बॉक्स के अंदर एक लिटरेचर होता है और एक पावर कोड होता है, तो इसीलिए मैंने टाइम वेस्ट नहीं किया, इसको खोल के रख लिया। और जैसा आप देख रहे हैं xenyx का ये Q X one triple two U S B mixer है, तो इस नाम से पता चल गया इसमें यू एस बी है। और सबसे बढ़िया बात है इसका जो रिवर्ब वगैरह है, मतलब एफ एक्स सेक्शन है, वो कर्ल टेक्निक का है। कर्ल टेक्निक एक बहुत अच्छा रिवर्ब बनाने वाला कंपनी है, जर्मनी का कंपनी है। ऐसे behringer भी जर्मनी का ही कंपनी है, लेकिन इसका मैन्युफैक्चरिंग चाइना में होता है, जैसे सब कंपनी में होता है। तो चलिए थोड़ा देख लेते हैं एक बार। तो पहले एक बार ऑन कर लेते हैं इसको। ऑन करने के बाद इसको देखते हैं। ये मैंने ऑन कर लिया। पीछे साइड मैंने दिखाया नहीं आपको, क्योंकि छोटा मिक्सर में पीछे साइड में कुछ होता नहीं है, जो भी होता है ये बोर्ड के ऊपर ही होता है। तो जैसे कि आप लोग जानते हैं ये हमारा इनपुट सेक्शन है, ठीक है, गेन सेक्शन भी बोल सकते हैं आप इसको। तो इन इनपुट में आप देखिए एक दो तीन चार पाँच छः, छः आपको एक्सएलआर मिलेगा, डायरेक्ट माइक इन मिलेगा इसमें, लेकिन कॉम्बो नहीं है। कॉम्बो इसलिए नहीं है, देखिए कॉम्बो अभी हाल फिलहाल में ये फैशन चालू हुआ है। और xenyx का सीरीज़ का जो मिक्सर है ना, ये काफ़ी पुराना मॉडल है, लेकिन काफ़ी सक्सेसफुल है। इसके लिए behringer ने इसको चेंज नहीं किया है। तो चलिए बाकी देख लेते हैं। बाकी स्टीरियो और मोनो मिला के आपको बारह चैनल मिल जाएगा। तो ये हो गया। अभी देखते हैं, यहाँ पर देखिए एक डोंगल लगाने की जगह है, जिसमें आप माइक्रोफोन भी इंसर्ट कर सकते हो और यूएसबी स्टिक भी यूज़ कर सकते हो आप। और इसमें इंसर्ट भी दिया हुआ है। और पाँच छः सात आठ नौ दस ग्यारह बारह इसमें आपको स्टीरियो और मोनो मिल जाएगा। और ये आर सी ए के लिए है, बाकी मैं ज़्यादा एक्सप्लेन नहीं कर रहा हूँ। अच्छा, ये हमारा गेन सेगमेंट हो गया है। गेन सेगमेंट में आपको ये मिल जाएगा, लो कट मिल जाएगा, और ये सबसे अच्छी बात है। लो कट मतलब जो अनवांटेड लो साउंड है उसको ये कट कर देगा। उसके बाद देखिए कॉम्प है। कॉम्प मतलब कंप्रेसर होता है, मतलब कोई भी अगर हाई फ्रीक्वेंसी है उसको अगर कंप्रेस करना चाहते हैं तो ये कंप्रेस करके देगा आपको। मतलब पैड वगैरह है, गिटार वगैरह है, उसको अगर साउंड को कंप्रेस करना चाहता है हाई फ्रीक्वेंसी को, तो इसमें आप कर सकते हैं। बाकी दूसरा जो ये फीचर है, ये मोटा मोटी सब मिक्सर में जैसा होता है वही है, ठीक है। इसमें आपको हाई मिलेगा, मिड मिलेगा एंड लो मिलेगा, ठीक है। इसके बाद मोनो है ऑक्सिलरी का, और ये जितना भी ऑरेंज सेक्शन देख रहे हैं ये एफ एक्स का है, और ये पैन का होता है, जैसे आप पैन देखते हैं। और ये हो गया इसका फेडर। फेडर काफ़ी स्मूथ है, अच्छा है, लेकिन मेरा कहने का मतलब एक ही है, मतलब मेरा जो पसंद नहीं आया, ये सेवेंटी फाइव एम एम का है। ये अगर हंड्रेड एम एम का होता तो बढ़िया होता था, लेकिन मुझे ऐसा लगता है हंड्रेड एम एम इसलिए नहीं है क्योंकि ये छोटा मिक्सर है, इसके लिए शायद इन्होंने हंड्रेड एम एम का दिया नहीं है, ठीक है। अभी इसमें चले जाता है, ये मोनो सेंड का है, ये एफ एक्स सेंड का है, और ई एस बी रिटर्न का है इसमें। और मेन में लेकिन लेफ्ट राइट दोनों का दिया हुआ है, ये अच्छी बात है। अभी ये सेगमेंट में आ जाता है एफ एक्स में। देखिए आपको पूरा एफ एक्स मिल जाएगा, जैसा मैंने पहले बताया। कर्ल टेक्निक का ये है प्रोसेसर है। कर्ल टेक्निक बहुत अच्छा प्रोसेसर बनाती है, तो इसमें जो आपको प्रोसेस मतलब एफ एक्स का जो क्वालिटी है वो आपको उम्दा मिलने वाला है, एकदम पक्का है। इसके बाद आ जाता है हम लोग ग्राफिक इक्वलाइज़र में। देखिए ग्राफिक इक्वलाइज़र इसमें हर एक लाइट है ये, लेकिन थ्री बैंड ग्राफिक इक्वलाइज़र नहीं है, सिंगल बैंड इक्वलाइज़र है। इसका काम है बेसिकली फीडबैक को कट करना। तो आप देखिए सिक्सटी थ्री यहाँ पर हर्ट्ज से लेके सिक्सटीन हर्ट्ज तक है, सिक्सटीन किलो हर्ट्ज रादर, ठीक है। तो ये बेसिकली हमारा ये तीन चार ठो जो ये नॉब है ना, इसी से हमको एक्चुअली फीडबैक काटना पड़ेगा, क्योंकि मिड में ज़्यादा फीडबैक आता है। तो ये मिक्सर का ये एक सबसे बड़ा प्लस पॉइंट है कि आपको फीडबैक काटने के लिए ऑलरेडी इन्होंने इंतज़ाम करके रखा है। और ये दो जो बटन है, माफ़ कीजिएगा, ये दो जो बटन है इसमें से हम लोग एफेक्ट्स वगैरह सब सिलेक्ट करके उसका जो परसेंटेज है वो बड़ा घटा सकते हैं। तो बेसिकली यही था। और इसके अंदर पीछे साइड में जो मैंने नहीं दिखाया है वो बता देता हूँ, फैंटम का एक स्विच है, मतलब अगर वो स्विच अगर ऑन करेंगे तो यहाँ पर ये चैनल में सब में फैंटम आ जाएगा।
अच्छा, ये <clears throat> देखिए फैंटम का जैसे मैंने बताया, ये जब फैंटम ऑन करेंगे तो मैं देख लेता हूँ एक बार, तो ये देखिए फैंटम का ये लाइट ऑन हो गया, इसका मतलब फैंटम पावर इसमें आ गया है। तो बेसिकली यही था, आप लोग ज़रूर इसको ट्राई कर सकते हैं। छोटा मिक्सर है, आपको प्रोग्राम में लेके जाने में बड़ा सुविधा होगा। और यकीन मानिए, आप अगर यामा का तरह एक्सपेक्ट कर रहे हैं तो ये नहीं है, मैं आपको खुल्लम खुल्ला बता देता हूँ। लेकिन फिर भी आप मतलब सिग्नेचर सीरीज़ के साथ आप इसको कंपेयर कर सकते हैं। और जैसा मैंने बताया इसका इफेक्ट्स लेकिन बहुत अच्छा है, तो ज़रूर यूज़ कीजिए इसको, बेझिझक यूज़ कीजिए, कोई दिक्कत नहीं इसमें। और जैसे मैंने बताया जर्मन कंपनी है, कोई दिक्कत नहीं इसमें, ठीक है। तो मोटा मोटी यही था इसका ओवरव्यू। और इसका जो लिटरेचर है, लिटरेचर में लेकिन सिंपल इंग्लिश में फ़ोटो दे दे के पूरा समझाया हुआ है, तो समझने वाली ज़्यादा उतना दिक्कत नहीं है, ठीक है। तो दोस्तों ये था आज का वीडियो जिसमें आपने देखा behringer कंपनी का एक छोटा सा मिक्सर, बारह चैनल का मिक्सर, एफेक्ट्स देखा आपने, हमने पूरा एक्सप्लेन किया। तो आशा करते हैं आप लोगों को अच्छा ये वीडियो लगा। अगर अच्छा वीडियो लगा तो लाइक और शेयर ज़रूर कीजिएगा, और मिलता है अगले वीडियो में, तब तक अपना ख्याल रखिएगा।